हेलो गाइस, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप codeblock कैसे इंस्टॉल कर सकते हो जिससे कि आप सी प्लस प्लस की लेटेस्ट लाइब्रेरी को भी यूज़ कर सको। बहुत से लोगों का मेरे से ये क्वेश्चन था कि आप अनऑर्डर्ड सेट्स यूज़ करते हो बट मेरे में तो चलता नहीं है। रीज़न उसका केवल इतना है कि आपके पास जो भी कंपाइलर है इस टाइम उसमें सी प्लस प्लस की लेटेस्ट लाइब्रेरी का सपोर्ट नहीं है। मीन्स अगर आप टर्बो सी प्लस प्लस यूज़ कर रहे हो तो टर्बो सी प्लस प्लस में नहीं चलेगा, क्योंकि टर्बो सी प्लस प्लस बहुत ही आउटडेटेड हो चुका है। तो मेरा सजेशन है कि अगर आप सी या सी प्लस प्लस में प्रोग्रामिंग करते हो तो टर्बो सी प्लस प्लस use करना बंद कर दो, या तो आप डेव सी प्लस प्लस यूज़ करो या codeblock यूज़ करो। मैं पर्सनली codeblock यूज़ करता हूँ, सो मेरा रिकमेंडेशन है कि आप भी codeblock यूज़ करो। ओके, और बहुत सारे लोगों के पास codeblock होता है बट उसमें भी नहीं चलता। उसका रीजन भी सेम है कि आपके पास उसमें लेटेस्ट लाइब्रेरी का सपोर्ट नहीं है। आपका codeblock पुराना होगा या आपने केवल codeblock डाउनलोड कर लिया होगा, उसमें मिंग डब्ल्यू का सपोर्ट नहीं होगा। सो इस वीडियो में बताऊंगा कि आप उसको कैसे यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि codeblock को आप किसी लाइट वेट सॉफ्टवेयर के साथ कैसे यूज़ कर सकते हो। मीन्स आप कंपाइलर तो codeblock का यूज़ करोगे बट कोडिंग आप codeblock पे नहीं करोगे। आप कोडिंग किसी लाइट वेट सॉफ्टवेयर पे कर सकते हो, जस्ट लाइक नोटपैड और सबलाइम एडिटर। कोड सबलाइम पे करना है या नोटपैड पे करना है, और उसको रन करेंगे हम लोग कमांड प्रॉम्प्ट से GCC कंपाइलर के साथ। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। पहले codeblock डाउनलोड करेंगे। सो codeblock डाउनलोड करने के लिए आपको लिखना है सर्च बार पर codeblocks मिंग डब्ल्यू। फिर आपको जो फर्स्ट लिंक मिलेगा वो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट का मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। सो, इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। इसमें आपको codeblock मिलेगा बट आपको ये वाला codeblock नहीं डाउनलोड करना है, आपको वो codeblock डाउनलोड करना है जिसमें मिंग डब्ल्यू का सेटअप हो। ओके, सो यहाँ पर लिखा है codeblock mingw setup. इसके लिए दो लिंक गिवन है, आप किसी पर भी क्लिक कर सकते हो। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये मेरा पाँच सेकंड में ऑटोमेटिकली डाउनलोड स्टार्ट कर देगा। ओके, सो यहाँ से इसकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है। मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी codeblock है। ओके, सो अब इसको इंस्टॉल करते हैं। इस पर आपको डबल क्लिक करना है सिंपल, और जैसे विंडोज़ में इंस्टॉलेशन होता है सिंपल वैसे ही इंस्टॉलेशन होगा इसका। सिंपल नेक्स्ट करना है, I agree, next, next. So इससे आपका ये codeblock इंस्टॉल हो जाएगा। सो इंस्टॉल होने के बाद ये पूछेगा आप इसको रन करना चाहते हो, तो अभी के लिए मैं इसको यस करता हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ कि codeblock के अंदर आप कैसे कोडिंग कर सकते हो। सो, यहाँ पर आप सिंपल एक नई फाइल क्रिएट कर सकते हो, इस पर क्लिक कर कर एम्प्टी फाइल, और इसको मैं सेव कर देता हूँ सी पी पी फॉर्मेट में demo dot C P P. So यहाँ पर मैंने एक डमी कोड लिखा है लेटेस्ट लाइब्रेरी को यूज़ करते हुए। सो अगर अभी तक आपकी लेटेस्ट लाइब्रेरी नहीं चलती तो इसको डाउनलोड करने के बाद आप इसमें कोड लिखोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी लाइब्रेरी को लेकर। ओके, सो मैं इसको रन करता हूँ। रन करने के लिए बिल्ड पर जाना है और बिल्ड एंड रन करना है। एफ नाइन शॉर्टकट है, आप शॉर्टकट का भी यूज़ कर सकते हो।
सो, मैंने इसको रन किया तो आप देख रहे हो कि टू और वन आउटपुट आ रहा है ओके यहाँ पर मैंने कोड को लिखने के लिए codeblock को पहले ओपन किया है बट codeblock बहुत ही लाइट वेट नहीं है। इससे लाइट वेट सॉफ्टवेयर हमारे पास है नोटपैड सो अब मैं दिखाता हूँ कि नोटपैड पर इसको लिख के कैसे रन कर सकते हैं। तो मैं इस कोड को कॉपी करता हूँ और नोटपैड ओपन करता हूँ ओके सो नोटपैड पर मैंने पेस्ट कर दिया इसको। Now save this मैं इसको ई ड्राइव में सेव कर देता हूँ। फ़ाइल का नाम अगेन demo dot C P P आप कोई भी नाम दे सकते हो, मैं डेमो के लिए हमेशा डेमो ही देता हूँ। सो ये सेव हो गया। अब आपको क्या करना है, कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है, विंडो आर, उसके बाद आपको सी एम डी टाइप करना है, तो ये आपका कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो गया। सो codeblock में जो कंपाइलर होता है वो GCC होता है। तो GCC लिखकर अगर आप फाइल का नाम लिखोगे तो वो कंपाइल हो जाएगी। जैसे मैं GCC लिखकर demo dot C P P लिखता हूँ तो ये कंपाइल, बट ये आपको बोलेगा कि GCC not recognized. Actual में ऐसा इसलिए होता है कि आप जिस भी फोल्डर में हो इस टाइम, ये GCC उसमें सर्च होगा, ओके। उसमें सर्च होने की जगह ये एक और जगह सर्च होता है अपने पाथ वेरिएबल में, कि अगर उस पाथ वेरिएबल में ये GCC मिलेगा तो ये उस सॉफ्टवेयर को उठाएगा। बट ना तो इस यूज़र वाले फोल्डर में ये GCC कंपाइलर पड़ा है, ना ही अभी तक मैंने पाथ सेट किया है। तो अब पहले हम पाथ सेट करेंगे। पाथ किसका सेट करना होता है, आपको बिन तक का सेट करना होता है। उसके लिए मैं ओपन करता हूँ अपनी सी ड्राइव। सी ड्राइव में जाना है आपको प्रोग्राम फाइल्स में। प्रोग्राम्स फाइल्स में इसमें तो नहीं है तो इसमें होगा। सो, यहाँ पर codeblock है। codeblock के अंदर मिंग डब्ल्यू, इसके अंदर बिन। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो G C C dot E X E. So ये GCC कंपाइलर है जो आपकी सी की फाइल को कंपाइल करेगा। अभी मैंने कमांड प्रॉम्प्ट पर GCC के आगे सी प्लस प्लस की फाइल लिखी थी, वो मैंने इसलिए लिखी थी कि मुझे पता था GCC अभी तक रिकॉग्नाइज नहीं है। अदरवाइज सी प्लस प्लस की फाइल को कंपाइल करने के लिए आपको g++ यूज़ करना होता है, ओके। सो दोनों ही सॉफ्टवेयर इस वाली फाइल में अवेलेबल है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से सिंपल पाथ कॉपी करना है। उसके बाद दिस पीसी पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना है। उसके बाद advance system setting, then environment variable. So आपको यहाँ पर पाथ दिख जाएगा, बट अगर आपको ये नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ पर न्यू क्रिएट कर सकते हो, ओके। न्यू में आप याद रखना वेरिएबल का नाम पाथ ही होना चाहिए, अदरवाइज अगर आप कोई भी और नाम दोगे तो ये वर्क नहीं करेगा। सो यहाँ पर पाथ पहले से डिफाइंड है, इसलिए मैं इसको एडिट करता हूँ। एडिट करने के बाद सिंपल मैं यहाँ पर न्यू करूँगा और इसको पेस्ट कर देता हूँ, ओके। ओके करना है, then okay करना है, देन फिर ओके करना है।
अब मैं यूज़ करता हूँ G plus plus demo dot C P P. अभी भी ये नहीं चलेगा। G plus plus is not recognise as internal और एक्सटर्नल कमांड। रीज़न इतना है कि आप जब भी पाथ सेट करोगे तो वो अब जो आप कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करोगे उस पर वर्क करेगा, जो पहले से कमांड प्रॉम्प्ट ओपन था उस पर वर्क नहीं करेगा। सो मैं क्या करता हूँ, इसको पहले एक बार क्लोज करता हूँ, then open करता हूँ। तो मैंने इसको क्लोज किया, then C M D open किया। सो आप जी प्लस प्लस लिख के एंटर मारो। सो ये बता रहा है नो इनपुट फाइल्स, मीन्स अभी मैंने इसको इनपुट नहीं दिया है। पहले वाली एरर दूर हो गई, अब ये जी प्लस प्लस को रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि ये जी प्लस प्लस क्या है। ओके, सो जिस भी फाइल को आपको कंपाइल करना है आपको उसके पाथ पर जाना होगा। किसी भी ड्राइव में स्विच करने के लिए ड्राइव का नाम और कोलन लिखते हैं। तो ये मैं ई ड्राइव में आ गया, मेरी फाइल भी ई ड्राइव में है। बट अगर आपको देखना है कि कौन कौन सी फाइल आपकी ई ड्राइव में है तो उसके लिए आप D I R command use कर सकते हो। सो यहाँ आप देख सकते हो कि आपकी demo dot C P P file यहाँ पर है। तो मैं इसको कंपाइल करता हूँ demo dot C P P से। ओके, सो ये कंपाइल हो रहा है। So demo dot C P P file आपकी कंपाइल हो गई है, बट अभी रन नहीं हुआ है। तो रन कैसे करना है, तो जब भी आप कोई भी फाइल कंपाइल करते हो तो जी प्लस प्लस उसकी ई एक्स ई बनाता है। तो विंडोज़ में सारी फाइल ई एक्स ई में रन होती है। तो यहाँ पर जो भी फाइल ये ई एक्स ई में कन्वर्ट करता है उसका नाम होता है ए। तो आपको लिखना है ए। ए लिखते ही ये आपको उसका आउटपुट दे देगा। आपको एक बात याद रखनी है, कभी भी जी प्लस प्लस और GCC से आप कमांड प्रॉम्प्ट पर कोई भी फाइल कंपाइल करोगे तो उसकी जो ई एक्स ई फाइल बनेगी वो हमेशा ए से बनेगी, उसका नाम क्या होगा, स्मॉल ए। बट अगर आपको चाहिए कि आप डेमो नाम से ही उसको क्रिएट करना चाहते हो या किसी और नाम से ई एक्स ई फाइल को क्रिएट करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको एक एक्स्ट्रा पैरामीटर लिखना होगा। जैसे मैं लिखता हूँ G C C sorry G plus plus demo dot C P P. अब मुझे बताना है कि मेरी ई एक्स ई फाइल किस नाम से बनेगी, बट ई एक्स ई फाइल से पहले ऑब्जेक्ट फाइल बनती है, इसलिए आपको यहाँ पर लिखना है हाइफन ओ, जिससे कि ऑब्जेक्ट फाइल का नाम डिसाइड होगा, अदरवाइज ये ए नाम से डिसाइड करता है, then उस ऑब्जेक्ट को ई एक्स ई में कन्वर्ट कर देता है। सो यहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट फाइल का नेम बताना है। ऑब्जेक्ट फाइल मैं चाहता हूँ डेमो नाम से बने, तो इससे अगर मैं कंपाइल करूँगा तो जो मेरी फाइल बनेगी वो डेमो नाम से बनेगी। तो अगर मैं अब डेमो को रन करूँगा तो ये रन हो जाएगा और आपका आउटपुट आ जाएगा two and one. Okay, so output आपका आ गया। सो अब आपके मन में ये क्वेश्चन जरूर होगा कि मैं कमांड प्रॉम्प्ट क्यों यूज़ करूं, मैं codeblock ओपन करके भी तो कोड लिख रहा था, मैं माउस क्लिक करके रन कर तो सकता था, तो मैं codeblock ना यूज़ करके कमांड प्रॉम्प्ट क्यों यूज़ करूं। सो बेसिकली इसके दो मेजर फ़ायदे हैं। पहला कि आप किसी भी लाइट वेट सॉफ्टवेयर के साथ इसको यूज़ कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप codeblock ओपन ही करो। ऐसा इसलिए कि अगर आपका पीसी थोड़ा स्लो है तो हो सकता है codeblock ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लगे, और अगर आपको तुरंत कुछ कोड करके देखना है, आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तो आप तुरंत नोटपैड ओपन करके कोड करके तुरंत रन कर सकते हो। ओके, सेकंड फ़ायदा कि जो भी कमांड आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हो वो लिनक्स में भी सेम यूज़ होती है और मैक में भी सेम यूज़ होती है। सो आप एक प्लेटफॉर्म पर कोड करके सारे प्लेटफॉर्म पे सेम तरीके से कोड कर सकते हो। जनरली विंडोज़ पर्सन को लिनक्स में जाने पर कंपाइल करने में, रन करने में प्रॉब्लम होती है। सो अगर आप इस मेथड से यूज़ करोगे तो आपको लिनक्स में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सेम उसमें GCC G++ use होता है और डायरेक्ट आपको ऐसे ही उसमें कंपाइल और रन करना होता है। Okay, I hope you learn something new from it. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो please hit the like and subscribe the channel. Okay, bye bye, see you in next video.